दोस्तों, अगर आपने instagram पर पर्सनल अकाउंट बनाया हुआ है और आप अपने instagram account को professional account में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने instagram account को professional account में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। और जब आप अपने instagram account को professional account में कन्वर्ट करोगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से प्रोफेशनल डैशबोर्ड वाला ऑप्शन दिखाई देगा। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो instagram account है वो पर्सनल अकाउंट है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पर प्रोफेशनल डैशबोर्ड वाला ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है। तो अब मैं अपने instagram account को professional account में कन्वर्ट करके दिखाऊंगा और आप भी उसी तरह से अपने instagram account को professional account में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने instagram account में जाना है और instagram account में जाने के बाद यहाँ पर आपको अपने instagram की प्रोफाइल दिखाई देगी, आपको इसमें जाना है और जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको थ्री लाइन दिखाई देगी, यहाँ से आपको थ्री लाइन में जाना है और थ्री लाइन में जाने के बाद यहाँ पर आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन दिखाई देगा सेटिंग एंड प्राइवेसी। तो यहाँ से आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी में जाना है और जैसे आप सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा अकाउंट टाइप एंड टूल्स। तो आपको अकाउंट टाइप एंड टूल्स में जाना है और अकाउंट टाइप एंड टूल्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको सबसे ऊपर दो ऑप्शन दिखाई देंगे, स्विच टू professional account और ऐड न्यू professional account. तो यहाँ पर आपको पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर लिखा हुआ है स्विच टू professional account, आपको इस पर क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर लिखा हुआ है गेट प्रोफेशनल टूल्स। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि जब आप अपने instagram account को professional account में कन्वर्ट करोगे तो आपके instagram account में और ज़्यादा ऑप्शन ऐड हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको तीन चार बार कंटिन्यू पे क्लिक करना है और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपसे कैटेगरी चूज़ करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ से आपको कोई भी कैटेगरी चूज़ कर लेनी है जिस कैटेगरी की रील्स या फिर पोस्ट आप अपने instagram पर अपलोड करना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ से video क्रिएटर सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद आपको डन पे क्लिक कर देना है और इसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, क्रिएटर और बिजनेस। अगर आप बिजनेस अकाउंट बनाना चाहते हैं तो आपको बिजनेस पे क्लिक कर देना है। जैसे अगर आप अपने instagram पर बिजनेस से रिलेटेड कोई पोस्ट या फिर रील्स अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको बिजनेस वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेना है। लेकिन अगर आप अपने instagram account में नॉर्मल पोस्ट अपलोड करना चाहते हैं तो आपको क्रिएटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपका जो instagram account है वो professional account में कन्वर्ट हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि मेरा जो instagram account है वो professional account में कन्वर्ट हुआ या नहीं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो instagram account है वो professional account में कन्वर्ट हो चुका है। तो आप भी इसी तरह से अपने पर्सनल अकाउंट को professional account में कन्वर्ट कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर आपको प्रोफेशनल डैशबोर्ड वाला ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ से आप अपने instagram का एनालिटिक्स चेक कर सकते हैं कि आपके कब कितने फॉलोअर इंक्रीज हो रहे हैं, कब कौन सी रील वायरल हो रही है और आपकी रील्स पर कब कितनी अर्निंग हो रही है। तो ये सब आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये video ज़रूर पसंद आई होगी। अगर video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।